राधे राधे, जय माता की भक्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ Spiritual gyan sadhana में और आप सभी से अनुरोध करती हूँ कि Spiritual gyan sadhana को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नई नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Pitrupaksh का चौदहवां दिन, trayodashi shraddh की तिथि। आज की वीडियो में जानेंगे trayodashi shraddh की तिथि पर क्या करें क्या ना करें। जय माता की, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। बताने के लिए कमेंट में जय माता की, राधे राधे अवश्य ही लिखिएगा। तो भक्तों, आज की वीडियो बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, सच बता रहे हैं आपको। आप पूरी वीडियो को देखिएगा, सुनिएगा, क्योंकि आज है trayodashi ka shraddh। Pitrupaksh का समय चल रहा है, आप सभी जानते हैं, और Pitrupaksh समाप्त होने को आए हैं। तीन दिन बचे हैं Pitrupaksh के, और इन तीन दिनों में बहुत ही महत्वपूर्ण तिथियां हैं। त्रयोदशी, चतुर्दशी और पितृ अमा विसर्जन अमावस्या, तीनों ही तिथियां अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। तो आज की वीडियो इसीलिए अत्यंत महत्वपूर्ण है क्योंकि आज की वीडियो में आपको इन महत्वपूर्ण तिथियों के विषय में जानकारी मिलेगी। और आज trayodashi tithi ka shradh है, तो trayodashi tithi के श्राद्ध में हमें किसका श्राद्ध करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, क्या करना चाहिए, शुभ मुहूर्त क्या है, सारी जानकारी आपको आज की वीडियो में यहाँ पर मिलने वाली है। तो वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे निवेदन करते हैं कि चैनल पर पहली बार आए तो हाथ जोड़कर प्रार्थना है, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको समय समय पर महत्वपूर्ण वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए देर न करते हुए प्रारंभ करते हैं आज की ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो। Pitrupaksh का चौदहवां दिन है आज और trayodashi tithi ka shradh किया जाएगा। trayodashi tithi ka shradh परिवार के जो भी स्वर्गवासी बच्चे होते हैं उनका श्राद्ध trayodashi tithi के दिन किया जाता है। बहुत ध्यान से सुनिएगा। श्राद्ध पक्ष में आने वाली आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के श्राद्ध का विशेष महत्व है। इस श्राद्ध को करने से मृत बच्चों की आत्मा को शांति मिलती है और उन्हें नया जन्म लेने में कठिनाई नहीं होती है। trayodashi ka shraddh मृत बच्चों की मुक्ति के लिए होता है। दो वर्ष से छः वर्ष की आयु के बीच के बच्चों का श्राद्ध त्रयोदशी के दिन करें। देखिए, ये बातें बोलने में ना बहुत तकलीफ़ होती है और बच्चों का नाम लेकर बोलने में तो बहुत ही तकलीफ़ होती है।
और ये जो बातें हैं ना, ये जीवन का इतना ज़्यादा दर्दनाक सच है, जिनके साथ होता है वो बेचारे जानते हैं इस चीज़ को कि कितनी तकलीफ़ होती है। लोगों के मिसकैरेज हो जाते हैं, किसी किसी का बच्चा ही मतलब पैदा होने पे वो पैदा होने से पहले ही दुनिया से चला जाता है। हम तो कहते हैं भगवान जिसको दें उसे, उसको दीर्घायु प्रदान करें, वरना तो ना दें, है ना। कम से कम ये इतने बड़े बड़े दुख तो ना सहना पड़े किसी को। तो बहुत तकलीफ़ होती है बोलने में। और ना मेरी आवाज़ थोड़ी सी, मेरी नाक बंद है क्योंकि मैं, मुझे आजकल बहर वायरल चल रहा है ना, तो मुझे भी कोल्ड और फीवर हो गया है, तो थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा। और यहाँ पर थोड़ा सा बातें भी ऐसी होती हैं ना जो तकलीफ़ देती हैं। तो त्रयोदशी के श्राद्ध के दिन इस तरह के बच्चे होते हैं जो उनकी मुक्ति के लिए श्राद्ध किया जाता है। श्राद्ध में तर्पण, पिंडदान, पंचबलि और ब्राह्मण भोज किया जाता है। साथ ही जो बच्चे की पसंद की चीज़ें हों वो चीज़ें बच्चों को दान अवश्य करना चाहिए। जैसे आप मंदिर जाएं तो मंदिर के बाहर आपको बच्चे दिख जाएं तो उनको उनकी पसंद की चीज़ दिला दीजिए। नहीं तो जो आ, मतलब परिवार का बच, किसी भी सदस्य के साथ भगवान ना करे ऐसा हो, है ना। वैसे तो यही प्रार्थना है कि भगवान किसी को संतान दें तो दीर्घायु प्रदान करें, वरना वरना इससे निसंतान रहना अच्छा होता है, है ना। तो अगर किसी के साथ ऐसा हुआ हो, भगवान ना करे किसी के साथ ऐसा हो, लेकिन किसी के साथ ऐसा हुआ हो तो आपको कहीं भी मतलब क्षमा कीजिए, किसी को भी कोई बच्चे जहाँ भी मिले उनको उनकी पसंद की चीज़ें दिलाएं। और इस तरीके से त्रयोदशी का श्राद्ध किया जाता है। और त्रयोदशी का दिन है, प्रदोष का व्रत और पूजन भी है, तो शिव जी की पूजा आराधना की जाएगी। और अब बात करते हैं मुहूर्त की। तो कुतुब मुहूर्त है ग्यारह सैंतालीस से बारह पैंतीस के बीच, और रोहिण मुहूर्त है बारह पैंतीस से दोपहर एक बाईस के बीच, और अपराह्न काल का मुहूर्त है दोपहर एक बजकर तेईस मिनट से तीन बज के पैंतालीस मिनट के बीच। तो अब कुछ विशेष बातें जान लेते हैं। जिन लोगों का देहांत इस दिन अर्थात तिथि अनुसार कृष्ण या शुक्ल पक्ष की इन दोनों पक्षों की त्रयोदशी की तिथि को हुआ हो, उनका श्राद्ध भी इसी दिन किया जाता है। इस बात पर भी विशेष ध्यान दें कि परिवार में कोई बड़ा बुजुर्ग भी यदि त्रयोदशी तिथि के दिन गया है तो उनका श्राद्ध भी इसी तिथि के दिन किया जाएगा, यानी आज किया जाएगा। और साथ ही जो बच्चे, छोटे बच्चे होते हैं जिनकी दो वर्ष की आयु होती है, उससे अधिक होती है, तो उनका श्राद्ध भी इस दिन किया जाता है। यह भी कहा जाता है कि यदि बालक और कन्या की उम्र दो से छः के बीच हो, उनका श्राद्ध तो नहीं होता, परंतु मलिन षोडशी क्रिया की जाती है। मलिन षोडशी क्रिया मृत्यु से लेकर अंतिम संस्कार तक के लिए समय में की जाती है।
श्राद्ध में तर्पण, पिंडदान, पंचबलि और ब्राह्मण भोज का कार्य किया जाता है। दस वर्ष से अधिक उम्र की कन्याओं का श्राद्ध पूर्ण विधि विधान से करना चाहिए। किशोर हो चुके अविवाहितों का श्राद्ध पंचमी के दिन भी किया जा सकता है, इसलिए इसे कुंवारा पंचमी भी कहते हैं। यदि बालकों और कन्याओं की छः वर्ष से अधिक आयु हो तो मृत्युपरांत उनकी श्राद्ध की संपूर्ण क्रिया विधि विधान के साथ की जाती है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। इससे ज़्यादा मुझसे बोला भी नहीं जा रहा है, मुझे ये बोलने में भी बड़ी तकलीफ़ हुई, लेकिन क्योंकि मैं श्राद्ध की वीडियो प्रतिदिन अपलोड करती हूँ तो तबीयत ख़राब होने पर भी मैंने सोचा वीडियो अपलोड कर देती हूँ। हालांकि जब मैं तैयारी कर रही थी तो भी मुझे मतलब बहुत अजीब सा अंदर से तकलीफ़ हो रही थी। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लगे, चैनल पर पहली बार आए हों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय माता की, राधे राधे।